लेकिन कभी भी न होने से निराश नहीं होना चाहिए। मैं तो आ, वो जो एडिशन का एक स्टेटमेंट मुझे याद आता है बार बार कि जब वो सैकड़ों प्रयास के बाद आ, बल्ब बल्ब बना सका था, तो उसने यही कहा था कि मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं सौ बार असफल हुआ, मैं तो ये कहूँगा कि मैं असफलता के सौ कारण जानता हूँ और उन कारणों को।
बिल्कुल बिल्कुल। नमस्कार, अ, मैं अभिनंदन आपका इस J R F junction channel पर हार्दिक स्वागत करता हूं। अ, एक खास संवाद में आज हम लोग फिर से हैं और आज हमारे बीच इलाहाबाद विश्वविद्यालय के पूर्व professor और विभागाध्यक्ष professor जटाशंकर sir हैं। अ, सर, हम आपका स्वागत करते हैं।
Thank you thank you Abhinandan ji.
अ, तो अ, सर, अपना छोटा सा ब्रीफली एक सर परिचय दीजिए सर कि आप किन किन पदों पे कार्य कर चुके हैं और अ, क्या सर मतलब रहा है पूरा रूटीन।
इलाहाबाद विश्वविद्यालय से मेरा जो संबंध है वो जुलाई दो हज़ार इक्कीस में इक्यावन साल का हो गया। उन्नीस सौ सत्तर में मैं विद्यार्थी के रूप में आया और यहीं विद्यार्थी रहा, यहीं शोधार्थी रहा और यहीं अध्यापक बना।
जी
विश्वविद्यालय में लगभग हर तरह की सेवा हमने दी है। एडमिशन चेयरमैन, एथलेटिक एसोसिएशन के प्रेसिडेंट, चीफ प्रॉक्टर, professor, तमाम रूपों में। और उनसे बढ़ कर के खेल कूद में बहुत रुचि थी, तो विद्यार्थी जीवन में खेलते भी थे खूब। कबड्डी और हॉकी टीम्स में रहे हम।
जी।
कुल मिला करके इलाहाबाद यूनिवर्सिटी मुझे माँ के गोद की तरह लगती है। It seems like mother's lap. मेरी अपनी व्यक्तिगत अभिरुचि वेदांत दर्शन में रही, आज भी है, और उसी के नाते तमाम जगहों पर आज भी बुलाया जाता हूँ, अपनी बात कहता भी हूँ। शिक्षक के रूप में एथिक्स, सोशियो पॉलिटिकल फिलॉसफी बहुत वर्षों तक पढ़ाया और मेरे जो शोध पत्र हैं वो लगभग साठ पैंसठ के करीब शोध पत्र प्रकाशित किए। पुस्तकें अपनी लिखी हुई दो हैं और एडिट हमने लगभग सात वॉल्यूम्स किया है। कुल मिला करके शिक्षा जगत को जितनी हमारी सामर्थ्य थी उतना योगदान हमने किया।
शिक्षक बनना मेरा सौभाग्य तो है, लेकिन आरंभ में यह मेरा प्रयोजन नहीं था। मैं अधिक रुचि civil services और प्रोविंशियल civil services इनमें लिया, कई बार इंटरव्यू भी दिया, लेकिन कुछ ऐसा लग रहा था कि जो जो the great planner was having some other plan which was certainly better for me, लेकिन मुझे मालूम नहीं था कि एक अच्छा प्लान लेकर के कोई और विधाता बैठा हुआ है और उसने मुझे शिक्षक बनाया। मैं बहुत प्रसन्न हूँ कि जिन पदों पर मेरा चयन नहीं हुआ था उन पदों पर दर्जनों और सैकड़ों की संख्या में हमारे विद्यार्थी हैं इस समय, घर के तमाम बच्चे हैं। शायद मेरी गाइडेंस ने उसमें कुछ सहयोग किया हो और ना भी किया हो तो उनसे मैं जुड़ा हूँ, इसलिए मुझे लगता है कि ये मेरा ही सिलेक्शन है।
बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs>
तो सर जैसे अभी आ, मतलब आप क्या विजन जैसे आपका था कि मतलब आप professor की ही लाइन में आए जैसे आपने, और आ, क्या जो सो वन डे वाले एग्जाम होते हैं इस फील्ड में आपने कोशिश नहीं की इस तरह की?
नहीं, वन डे ईयर्स में कभी हमने कोशिश नहीं किया। बस दो ही एग्ज़ाम दिए, UPSC का और यूपीपीएससी का, तीसरा कोई एग्ज़ाम नहीं। और बहुत मार्जिनली मिस करते रहे। तो उस समय भी माने फ़िलासफ़ी और लॉजिक का विद्यार्थी होने के नाते ये शंका तो होती थी कि there is something wrong with my preparations.
जी
कभी रिटर्न में बहुत अच्छा परफॉर्म किया तो इंटरव्यू में घट गया, कभी इंटरव्यू में बहुत अच्छा परफॉर्म किया तो रिटर्न में थोड़ा कम हो गया। तो दर्शन के विद्यार्थी के रूप में जो मैं देखता हूँ वो यही कि नियति कुछ और थी और मैं गलत दरवाज़ा खटखटा रहा था।
बिल्कुल।
<laughs>
अ, तो सर अभी जैसे फिलॉसफी को एज ए ऑप्शनल रखा जाए या फिलॉसफी का सर अभी UPSC में आप क्या रोल देखते हैं? जैसे आपके सर सैकड़ों छात्र फिलॉसफी लेके जो है सेलेक्ट हुए, तो अभी क्या रोल आप देखते हैं सर?
हाँ देखिए, फ़िलासफ़ी बहुत अच्छा नंबर वन तो कभी नहीं रहा है। नंबर वन पर तो पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री वाले अपने सब्जेक्ट को रखते रहे, लेकिन फ़िलासफ़ी बहुत बुरा कभी नहीं रहा। मैं तो अपने जब मैं खुद इम्तहान दे रहा था तब से याद करता हूँ, और आज तक बहुत से बच्चों को गाइड भी किया जिनका सिलेक्शन हुआ है।
तो वो आ, मुझे ऐसा लगता है कि फ़िलासफ़ी ने अच्छा रोल प्ले किया है सिलेक्शंस में। कई ऐसे student, कम से कम चार पांच का तो मैं स्मरण है मुझे, ऐसे स्टूडेंट्स जो संस्कृत के विद्यार्थी थे, पोस्ट ग्रेजुएशन संस्कृत में किया और फ़िलासफ़ी लेकर, अंडर ग्रेजुएट में फ़िलासफ़ी था, उसको लेकर उन्होंने civil services मतलब UPSC भी क्लियर किया है। तो मेरे कहने का अभिप्राय यह है कि फ़िलासफ़ी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिस जिसमें अगर किसी युवा में कंसेप्चुअलाइजेशन की कैपेसिटी है, वो ठीक से कॉन्सेप्ट्स को क्लियरली समझ सकता है, तो उसके लिए फ़िलासफ़ी सबसे अच्छा है। और कंसिस्टेंट लेबर, ये मेरी समझ से सबसे बड़ा फार्मूला है। बहुत टैलेंटेड और ब्रिलियंट होना उतना आवश्यक नहीं है जितना आवश्यक है लगातार मेहनत करना। मैं अपने घर का एग्जाम्पल देता हूँ। मेरे कई बच्चे UPSC में भी हुए, दो बच्चे यूपीपीएससी में दो तीन हुए। <laughs> घर घर के जॉइंट फैमिली है तो बहुत से बच्चे सेलेक्ट हुए हैं।
सर ज्ञान है।
लेकिन अपने बच्चों की एनालिसिस मैं करता हूँ तो मैंने देखा कि बहुत टैलेंटेड जो थे, बहुत क्रिएटिव और टैलेंटेड थे, वो civil services में नहीं गए, वो या अध्यापक बन गए या असिस्टेंट professor हैं एक दो उसमें से। लेकिन जो कंसिस्टेंटली मेहनत करते थे वो civil services में निकल गए। तो निरंतरता, जो पढ़ाई की निरंतरता है, वह इस प्रिपरेशन की जान है, मेरुदंड है, इसकी रीढ़ वही है। निरंतर अभ्यास करिए, निरंतर पढ़ते रहिए। जुलाई है कि मार्च है इससे मतलब नहीं है, एडमिशन चल रहा है कि एग्ज़ाम हो रहा है इससे मतलब नहीं है। आपकी पढ़ाई का आवर्स वही उतने होने चाहिए, चाहे जुलाई हो चाहे मई हो।
जी
ये बहुत बड़ा फार्मूला है मेरी दृष्टि में। और बाकी संपर्क करने पर अध्यापक आपको गाइड करने के लिए मिल ही जाएंगे। इलाहाबाद में तो बहुत ऐसे अध्यापक हैं और सीनियर्स आपकी मदद करते हैं। तो इसलिए ये कभी नहीं सोचना चाहिए कि हम जहाँ अटकेंगे तब क्या होगा। जहाँ आप अटकेंगे वहाँ आगे का रास्ता बताने वाले लोग हैं। लेकिन मेहनत तो उस विद्यार्थी को ही करना पड़ेगा जो एस्पिरेंट है।
जी। और सर जैसे इंडियन और वेस्टर्न को कवर करना है उसे ऑप्शनल के लिए, तो सर कैसे करें, और इथिक्स को भी?
अब देखिए, हर हर फील्ड, हर एस्पेक्ट के लिए किताबें तो अलग अलग हैं, वो प्रिस्क्राइब्ड बुक्स हैं।
कोई ज़रूरी नहीं कि हर व्यक्ति को एक ही किताब अच्छी लगे, लेकिन जो विकल्प मिले हैं हमारे पास कि अमुक अमुक किताबों में से कवर हो जाएगा आपका कोर्स, उनको देखिए जो आपके अनुरूप लगे, जो आपके लिए रुचिकर लगे, जिसकी भाषा, जिसका कंटेंट, उस किताब को आप अपने पास रखिए, उसको बेस बनाइए, उसको पढ़िए, परिश्रम करिए।
बिल्कुल जी। आ, सर जैसे फिलॉसफी जो बच्चे मतलब ऑप्शनल रख रहे हैं उनके लिए अभी आप क्या कहना चाहेंगे?
हाँ, मैं ये चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग फ़िलासफ़ी लेकर ऑफिसर बने, इसलिए कि दो चीज़ें फ़िलासफ़ी के विद्यार्थी में आ जाती हैं, औरों में भी होती हैं, बिना फ़िलासफ़ी पढ़े भी वो बातें आ सकती हैं, लेकिन दो बातें फ़िलासफ़ी वालों में ज़्यादा अच्छी आती हैं। एक तो उनका लॉजिकल शार्प ब्रेन हो जाता है, अच्छे जजमेंट्स ले सकते हैं, क्योंकि ऑफिसर को तो हरदम कुछ न कुछ निर्णय करना रहता है, तो जजमेंट करने में उनकी सामर्थ्य और शार्पनेस ज़्यादा अच्छी होती है। और दूसरी बात जो इस समय सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और जिसकी सबसे ज़्यादा कमी हो गई है, वो ये है कि एक बेसिक मोरालिटी उनके अंदर, अगर ठीक से फ़िलासफ़ी पढ़ रहे हैं तो उनके अंदर बेसिक मोरालिटी आ ही जाती है, और उसको फॉलो करने पर, जिसको आजकल एम्पैथी कहा जा रहा है, कि आप सामने वाले की भावनाओं का अनुभव करिए, तब आप ये जान पाएंगे कि आपको कैसा निर्णय लेना चाहिए।
जी
आपको जो अधिकार दिया है गवर्नमेंट ने, कॉन्स्टिट्यूशन ने, उस अधिकार का ऐसा उपयोग करिए जिससे लोक कल्याण हो सके। तो फिलॉसफी इसमें मददगार ज़्यादा है।
जी।
हाँ,
और सर ऐसा अभी आपको लग रहा है कि कोई पॉइंट है ओवरऑल student के लिए, हर सब्जेक्ट के लिए, जो आपने अपने एक्सपीरियंस में देखा कि सैकड़ों छात्र जो बने सर अधिकारी, उसमें ऐसा कोई कॉमन पॉइंट आपको लग रहा है कि ये हर student को फॉलो करनी चाहिए? जैसे आपने एक बताया कंटिन्यूटी, उसके साथ साथ और कुछ ऐसा है जो फॉलो करें?
देखिए, जो सफल हुए उनके बारे में ज़्यादा जानने से ज़्यादा अच्छा है कि उनके बारे में जाना जाए जो असफल हुए, वो किन कारणों से असफल हुए, क्योंकि उसी में से सफलता का रास्ता निकलता है। तो जो लोग भी इस भरोसे रहे, ओवर कॉन्फिडेंस में रहे कि मैं तो अपने बैच का टॉपर हूँ, मैं तो हो ही जाऊँगा, वो नहीं हुए। जिनको ये हो गया कि नहीं अब और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इतना बहुत पढ़ लिया है, वो नहीं हुए। लेकिन कभी भी न होने से निराश नहीं होना चाहिए। मैं तो आ, वो जो एडिशन का एक स्टेटमेंट मुझे याद आता है बार बार, कि जब वो सैकड़ों प्रयास के बाद बल्ब बल्ब बना सका था, तो उसने यही कहा था कि मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं सौ बार असफल हुआ, मैं तो ये कहूँगा कि मैं असफलता के सौ कारण जानता हूँ और उन कारणों को अगर कोई जान लेता है तो अगली बार ज़रूर सफल होता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो आप आत्मनिरीक्षण खुद करिए, जो भी एस्पिरेंट है इंट्रोस्पेक्शन करें, अपने अंदर झांके कहाँ मेरी कमी है, और जहाँ कमी है उसको प्लग करिए, उसको सुधारिए, उसको ठीक करिए, कमी को अपनी सामर्थ्य में बदलिए, निश्चित सफलता मिलेगी।
Thank you sir channel पर आने के लिए। निश्चित तौर पर बहुत सारे जो एस्पिरेंट हैं, स्पेशली जो फिलॉसफी से लेंगे, उनके लिए ये एक हेल्पफुल साबित होगा।
सब हाँ, ये सबके लिए, ये तो फार्मूले सबके लिए हैं, चाहे जिस विषय से हों।
बिल्कुल
फिलॉसफी लिए होंगे तो विशेष उनके लिए होगा कि they will be more logical and more ethical.
बिल्कुल।
<laughs>
<laughs> Thank you sir.